नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब का मेरे चैनल विज्ञान पर जहां मैं हिंदी किताबों से जुड़े वीडियो अक्सर बनाता रहता हूँ और आज मैं बात करने जा रहा हूँ निर्मल वर्मा जी की किताब वे दिन के बारे में और निर्मल वर्मा जी मेरे फेवरिट राइटर है और ये किताब मेरे दिल के बेहत करीब है और मेरी बेहत पसंदल किताबों में से एक है तो आज के वीडियो में मैं इस किताब के बारे में बात करने को लेकर बहुत excited हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो पहले तो मैं ये बता दूँ कि ये किताब नहीं है ये एक उदासी भरी कविता है और अगर आपने निर्मर वर्माजी को थोड़ा बहुत भी पढ़ा है तो उनके लिखे में आप जिन चीजों से भी रिलेट कर पाते हैं यानि कि एक मिठी उदासी, अकेले पंज से जूसते किरदार और अंतरवन में उदरने का मौका और एक सच्चाई वो सच्चाई जो सतह पे नहीं है सतह से बहुत नीचे गहरे में जाकर मिलती है ये सभी चीजे इस किताब में भरी बड़ी है और उन्होंने जो इस किताब में लिखा है अगर मैं उसी में से आपके एक एक एक्जामपल दूँ तो वो लिखते हैं हम में ये प्रथा थी मेरे ख्याल में सब विदेशी चात्रों में ये प्रथा थी कि वे एक दूसरे के निजी जीवन को अलग रहने देंगे इसलिए नहीं कि हम एक दूसरे की प्राइवेशी का आधर करते थे बलकि हमें मालूम था कि हमारी दखल देने या ना देने से कोई अंतर नहीं पड़ेगा हम सिर्फ एक दूसरे को इतनी सीमा तक जानने लगे थे जहां यह पता चल जाता है कि तुम दूसरे की मदद नहीं कर सकते तुम मदद कर सकते हो लेकिन उतनी नहीं जितनी दूसरे को जरूरत है और यदि जरूरत के भीश्म साहनी जी की जो किताब है तमस अगर आप उसे पढ़ेंगे तो उसमें एक फ्लो है और आप एक सुटिंग में उसे खतम कर देंगे आप कहानी के साथ में बहे जाएंगे और आप सोचते रहेंगे कि आगे क्या होगा पर निर्मर वर्मा जी के साथ में ऐसा नहीं होता उनकी कहानियों के साथ में आप बहते नहीं हो आप उनमें डूब जाते हो उनकी कहानियों में क्या होगा से बहुत ज़्यादा जरूरी होता है कि जो हो रहा है जो किरदार है वो क्या देख रहा है क्या सुन रहा है क्या महसूस कर रहा है और उससे उसके मन में क्या हो रहा ह और ये सब आपको इस किताब में बहुत पढ़ने को मिलेगा और एक और बात मैं आपको बताना चाहूंगा तो कहानी हमारे हीरो की है जो हिंदुस्तानी चात्र है और प्राग में रहता है वो अपने दोस्तों के साथ में होस्टल में रहता है और उसके पास अकसर पैसों की कमी रहती है और इसी बीच क्रिस्मस की चुट्टियों में उसे एक टूरिस्ट एजनसी की तरफ से आई एक मह राइना और उसके बेटे मीता को घुमाने का काम मिलता है वो तीन दीन राइना को प्राग घुमाता है और वो तीन दीन जिस तरह से राइना के साथ बिताता है और उस दौरान वो राइना किस तरह से दूसरे के नजदीक आते हैं और वो क्या महसूस करता है बस यही कहानी है इस किताब की, तो अब बात करते हैं कि मुझे इस किताब में क्या का चीज़ अच्छी लगी, तो वैसे तो मुझे इस किताब में बहुत सारी चीज़ अच्छी लगी, और अगर मैं बात करना चाहूं, तो मैं बहुत सारी बाते इस किताब की बारे में कर सकता हूं, वागर फ से या गिरजागर है या जो पहार हैं वो वो सब चीजे दो लखाता है ये तर उसके верcla wo बाजर ुसकी दुखाने में उसके पब इसके उसके कैफे वो सारे और उसका होस्टथ तो वो सारी होट दिखाता है और साथ साथ में हम पार्ट को भी मौका देता है कि हम اतनी खुबसूरत चीजे पढ़ सकें दूसरी चीज जो मुझे बहुत अच्छी लगी और जो कि मुझे लगता है कि इंडिद्मल वर्माजी की किताबों और कहानियों में किलिकरन थीम भी होती है वो कि अकेले पन से जूजते किरदार और इस किताब में जो मुझे हार एवे किरदार नहीं है और एक बात जो इंपोर्टन है वो है कि इनके साथ में कोई हाथसा नहीं हुआ यानि कि यही लाइफ है लाइफ कोई फूलों का सेज नहीं है कुछ आपको प्लेट में परोस के कुछ नहीं मिलेगा ये एक हलकी सी उदासी ये एक फरस्टेशन ये छोटी सी शटपटाहट ये लाइफ में हमेशा रहेगी और हमें लाइफ को इसके साथ स्विगार करना चाहिए और डिग्निटी के साथ स्विगार करना चाहिए और ना तो जो हमारी फरस्टेशन है वो हमें किसी पर निकालनी चाहिए और ना ही किसी से उमीद गरनी चाहिए कि कोई हमें समझेगा तेसरी बात जो मुझे बहुत खुट सूरत लगी वो यह कि अगर कोई चीज है और वो आपसे दूर होने वाली है और आपको पता है कि वो आपसे दूर होने वाली है तो फिर वो जो आखरी के लम्हों में आपकी छट-पटाहट होती है वो इस किताब में बहुत खुबसूरती से दिखाया गया है हमारा हीरो उसे पता है कि रायना कल चली जाएगी और उसके पास बसी आज की रात है और वो जो लम्हे जा रही है वो उन्हें किस तरह से पकड़ने की गोशिश करता है किस तरह सहेजने की या समेटने की गोशिश करता है ये इस किताब की आखरी पन्नों में बहुत खुबसूरती से दिखाया गया है मुझे ऐसा लगता है कि जब ये आखरी पन्य आप पढ़ रहे होगे तो आप खुद को खोद होगे आप डूब जाओगे उन पन्यों में इतनी खुबसूरती से इस किताब के आखरी पन्य लिखे गए है और ये जो बात में आपको कह रहा हूँ इसे पुखता करने के लिए मैं आपको किताब में से एक दो एक्जांपल देना चाहूँगा और निर्मल वर्मा जी लिखते हैं की तरह अपने में नहीं रह सकूँगा उस रात पहली बार मुझे लगा कि एक व्यक्ती दूसरे के लिए अंधेरा है जैसे वे मेरे लिए थी, मैं उसके लिए तीन दीन, तीन वर्ष, समय कुछ भी मानी नहीं रखता अगर हम एक सुलकते क्षण में अंधेरे के बीच उस ताप को पकड़ सकें यह जानती हुए भी कि वह जीवीत नहीं रहेगा और यह जानती हुए भी कि उसके बुचने के बाद हम फिर दुबारा अपने अपने अंधेरे में ठिटूरने लगेंगे तो यह था मेरा वीडियो और आपको वीडियो कैसा लगा यह कमेंट सेक्षिन में मुझे जरूर जरूर बताईएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कीजिएगा और मैं हिंदी की किताबों पर अकसर ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ तो अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज वो भी कर लीजिएगा जल्दी मिलते हैं मेरे नई वीडियो के साथ में तब तक अपना बेहत क्याल रखिये